हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पे स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आप थंबनेल देख करके समझ गए होंगे कि मैं इस वीडियो में क्या बताने वाला हूँ। जी हाँ फ्रेंड्स, lekhpal bharti एक बार फिर ठंडे बस्ते में। जैसा कि आप लोग जान रहे हैं, पिछले पाँच साल से लगातार न्यूज़पेपर वाले इस पे नज़र गड़ाए हुए हैं और हर हफ्ते हर महीने कोई ना कोई न्यूज़ देते रहते हैं कि इसी हफ्ते नोटिफिकेशन आने वाला है, इसी महीने नोटिफिकेशन आने वाला है, ये होने वाला है, इतने पदों पर बम्पर भर्ती होने वाली, उतने पदों पर बम्पर भर्ती होने वाली है। ठीक है, लेकिन अब क्या है, आयोग के अध्यक्ष का नया बयान आ रहा है कि अब भूल जाओ lekhpal bharti. जी हाँ फ्रेंड्स, उनके बयान का यही मतलब है कि अब भूल जाओ lekhpal bharti, यानी कि अब इधर कुछ नहीं होने वाला है। कल आपको मालूम है लखनऊ पिकअप भवन पे काफ़ी देर तक प्रोटेस्ट चला है, जिसमें मतलब कि छात्रों ने वार्ता किया आयोग के अध्यक्ष वगैरह से और लोगों से, एम्प्लॉयज़ वगैरह से, जहां से क्या जानकारी मिली है कि अभी आयोग जो है पुराने भर्तियों को कंप्लीट कराने पर जोर दे रहा है और प्रयास कर रहा है कि चुनाव से पहले जितनी भी पुरानी लंबित भर्तियाँ दो हज़ार सोलह की, सत्रह की, अट्ठारह की, इन्हें कंप्लीट कराने का प्रयास कर रहा है और प्रयास करेगा मतलब कि कंप्लीट कराने का। यानी कहने का सेंस ये है, आपको मालूम है अभी उन्नीस दिसंबर को जेई दो हज़ार सोलह का एग्ज़ाम हुआ था। अब फिर उसके बाद बताया ये जा रहा है कि इसी महीने चार या पाँच दिन में जेई 2018 का exam date नोटिस आएगा। फिर उसके बाद किसी और एक एग्ज़ाम का नोटिस आ सकता है, एएसओ का हो सकता है या फिर कंबाइंड टेक्निकल का हो सकता है या फिर कोई अदर एग्ज़ाम जो पुराना होगा दो हज़ार सोलह, सत्रह, अट्ठारह के आसपास का जो होगा उसका कोई नोटिस आएगा। यानी कि लगभग दो नोटिस ऐसे exam date के आने वाले हैं। और इसके साथ जो है lekhpal नोटिफिकेशन की बात कही जा रही है, जोरों पर है जो बात आपको मालूम है, बार बार यही कहा जा रहा है कि दिसंबर लास्ट वीक तक lekhpal का नोटिफिकेशन आ जाएगा। ऐसा मैंने भी अभी कल आपसे कहा ही था, ठीक है। और अभी भी इसकी उम्मीद पूरी तरीके से ख़त्म नहीं हो रही है, बट जैसा कि आप लोग जान रहे हैं सात या आठ तारीख तक आचार संहिता लग जाएगा जब चुनाव का डेट आ जाएगा, तो उसके बाद फिर क्या होगा। कहने को तो कहा जाता है कि अगर कोई विज्ञापन जारी कर दिया गया है तो उस पर रोक नहीं लगेगी, उसका प्रोसेस चलता रहेगा, बस नया विज्ञापन जारी नहीं होता है आचार संहिता लागू होने के बाद। लेकिन रियलिटी क्या है आपको मालूम है, जिनकी इलेक्शन ड्यूटी लगती है वो लोग यही लोग रहते हैं, इन्हीं आयोगों से रहते हैं, ठीक है, यही मतलब गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ या फिर ऑफिसर्स होते हैं। तो ये लोग जब उसमें बिजी हो जाएंगे तो कहाँ से एग्ज़ाम वगैरह करा पाएंगे, आप खुद सोच सकते हैं, ठीक है। तो यानी कि कहने का सेंस यही है, दिसंबर में अब मुझे नोटिफिकेशन आने का भी उम्मीद काफ़ी कम लग रहा है, जैसा आयोग के अध्यक्ष बता रहे हैं, क्योंकि उनके प्रेफरेंस में ये वैकेंसी है ही नहीं कहीं भी। अगर ये प्रेफरेंस में रहता तो ये बात ज़रूर मेंशन करते कि हम इसका नोटिफिकेशन इसी हफ्ते देने वाले हैं और एग्ज़ाम भी फरवरी के आसपास कराने का मतलब प्रयास करेंगे। बट उन्होंने ऐसा बिल्कुल भी नहीं कहा। lekhpal bharti पर उनका कोई जवाब नहीं आया, कोई रिस्पॉन्स नहीं आया कि वो इसका नोटिफिकेशन निकालेंगे भी या फिर नहीं निकालेंगे, और निकालेंगे तो एग्ज़ाम कब कराएंगे। लेकिन हाँ, कुछ अदर एम्प्लॉइज़ से पता चला है कि नोटिफिकेशन देने की तैयारी चल रही है, बट इसमें कितनी सच्चाई है अभी कोई नहीं जानता है। फ्रेंड्स, मैं आपसे पहले भी यही बात कहा था कि अगर ये लोग नोटिफिकेशन निकाल देते हैं तो एग्ज़ाम तो अभी नहीं करा पाएंगे, क्योंकि जब बीच में इलेक्शन है तो आपको मालूम है जब कहीं भी इलेक्शन होता है तो तीन चार महीने कोई काम नहीं होता है, लोग जश्न मनाने में डूब जाते हैं, चाहे किसी की भी जीत हार हो। तो यहाँ पे क्या होता है फ्रेंड्स कि फिर अब मान के चलिए कि तब मान लीजिए अगर फरवरी में इलेक्शन हो जाता है तो मार्च में उम्मीद कम ही है, क्योंकि तत्काल एग्जाम होना मुश्किल है, ये सारे एम्प्लॉइज में बिजी रहते हैं और फिर थोड़ा सा गवर्नमेंट भी भूल जाती है इन चीज़ों को, हमें क्या करना है क्या नहीं करना है। बस घोषणा पत्र में नेता तो बोल देते हैं नेता लोग कि हम ये करेंगे वो करेंगे, बट सरकार बनते लोग भूल जाते हैं। ऐसा दो हज़ार सत्रह से लगातार देख ही रहे हैं। तो यहाँ पे क्या है फ्रेंड्स कि अभी उम्मीद अब कम लग रही है। अगर नोटिफिकेशन आ भी जाता है तो भी मैं आपसे यही कहूँगा कि आप फरवरी अपने हिसाब से मान के तो चल सकते हैं, क्योंकि तैयारी में कमी नहीं आनी चाहिए, क्योंकि इतना बड़ा मौका बार-बार नहीं मिलता है और ये वैकेंसी काफ़ी टफ भी है, क्योंकि ट्रिपल सी भी हटा दिया गया है, आपको ये बात मालूम है। बट मुझे अब मैक्सिमम पॉसिबिलिटी ये दे रही दिख रही है कि ये लोग एग्ज़ाम अभी करा नहीं पाएंगे। और अगर हम नोटिफिकेशन की बात करें तो फिफ्टी फिफ्टी का ऑप्शन दिख रहा है, नोटिफिकेशन इस महीने आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता है, क्योंकि इनके पास मैक्सिमम टाइम सात से आठ जनवरी तक का है, जब तक का इलेक्शन का डेट नहीं आ रहा तब तक का, और जब डेट आ जाएगा तो आदर्श आचार संहिता लागू हो जाएगा। यानी कि आप वेट कर सकते हैं आठ दस दिन, बारह दिन, मैक्सिमम पंद्रह दिन कह सकते हैं। अगर इसके बीच नोटिफिकेशन आ जाता है तो ठीक है, तो आपको अप्लाई करना ही करना है, लेकिन एग्ज़ाम की कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि आपके सामने जीते जा, जागते उदाहरण हैं दो हज़ार सोलह की वैकेंसी, दो हज़ार सत्रह की, दो हज़ार अठारह की, जिनके एग्ज़ाम्स अभी तक नहीं हो पाए हैं। तो आप इसके बारे में सोच सकते हैं। अब बहुत से लोग दो हज़ार अठारह वीडियो के बारे में चर्चा कर रहे हैं कि उसका री एग्ज़ाम कब होगा, उसका एक एग्ज़ाम डेट वायरल हो रहा है कि चार फरवरी को कराया जाएगा, इसमें कितनी सच्चाई है। तो फ्रेंड्स इस पर हम एक अलग से अपडेट देंगे, अलग से वीडियो बना करके, क्योंकि वो थोड़ा मतलब ऐसा मुद्दा है, सेंसिटिव मुद्दा है, उस पर अलग से बात करने की ज़रूरत है ही यहाँ पे, क्योंकि उसमें कम कैंडिडेट्स नहीं है, चौदह लाख कैंडिडेट्स अपीयर हुए थे। बहुत से लोग बहुत सवाल हो रहा है, कह रहे हैं मेरा ट्रिपल सी बाद का अगर है तो फिर क्या होगा, क्या मैं अपीयर हो सकता हूँ, मैं पिछले बार क्वालिफाई कर लिया था, मेरे पास ट्रिपल सी नहीं था, ये वो, मतलब तमाम तरीके के लोग सवाल कर रहे हैं। कुछ लोग कह रहे हैं क्या फिर से फॉर्म भरने को मौका मिलेगा, मतलब बहुत चीज़ें हैं, तो इस पर इसलिए कह रहे हैं अलग से चर्चा करने की ज़रूरत है। वैसे ये वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, फिर आप लोग परेशान हो जाएंगे इतना लंबा वीडियो क्यों बना रहा है। अभी मैं यहाँ पे यही कहूँगा कि यूपी ट्रिपल एस सी पे क्या है, बहुत से एम्प्लॉयज़ जो हैं छुट्टी पे जाने वाले हैं, तो जिसका इफेक्ट देखने को मिल सकता है आप लोगों को lekhpal bharti के नोटिफिकेशन पे या फिर अदर रिजल्ट्स वगैरह पे। मैं बता दूं आपको, सबसे पहले तो यही होने वाला है, चार पाँच दिन के भीतर यानी इसी वीक में आपको जे ई दो हज़ार अट्ठारह का एग्ज़ाम डेट मिल जाएगा। और उसके बाद मुझे उम्मीद है कि जूनियर असिस्टेंट 2019 का रिज़ल्ट भी आ सकता है, टाइपिंग टेस्ट रिज़ल्ट भी आ सकता है। जी हाँ फ्रेंड्स, इसकी भी चर्चाएं चल रही हैं आयोग में, लेकिन आगे क्या होगा ये कोई नहीं जानता। अभी जो मतलब प्रेजेंट सिचुएशन दिख रहा है, जो बात कहा जा रहा है वहाँ पे वार्ता वगैरह में जो बताया गया है, वहाँ तक का यही सार है कि अभी इन लोग के प्रेफरेंस में केवल पुरानी भर्तियाँ हैं, क्योंकि पाँच पाँच छः छः साल से जो भर्तियाँ लटकी हुई हैं दो हज़ार सोलह साल तक की, उनको अगर ये कंप्लीट नहीं करेंगे तो इसका बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है, आपको मालूम है अपकमिंग इलेक्शन में। तो यहाँ पे क्या है कि ये लोग प्रयास कर रहे हैं कि एक भी पुरानी भर्ती ना बचे 2018 तक की, जबकि 2018 की सबसे बड़ी भर्ती अभी तक वीडियो की ही बची, जैसे मैं बताया ही, इस पर मैं अलग से चर्चा करूंगा। लेकिन फ्रेंड्स, नई वैकेंसीज के बारे में अभी सोचना थोड़ा सा मतलब कि गलत साबित होगा, क्योंकि अभी सिचुएशन ऐसा दिख रहा है कि ऐसे लोग लगातार 2-3 एग्ज़ाम जो बचे हुए हैं, बचने को बहुत ज़्यादा 2-3 एग्ज़ाम ये फरवरी में कराने का प्रयास कर रहे हैं, क्योंकि जनवरी में तो अभी तक कोई डेट नहीं दिखा है। हो सकता है जनवरी में ये लोग क्या करें, जे 2018 का ही करा दें। तो यहाँ से क्या है फ्रेंड्स कि मतलब कि पूरा डेट ख़त्म हो जाएगा, फिर ये लोग कुछ कर नहीं पाएंगे। और मुझे लगता है इन एग्ज़ाम्स को भी कराने में काफ़ी इन्हें प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ेंगे, क्योंकि सबकी ड्यूटी लगी रहेगी, तो फिर एग्ज़ाम्स में थोड़ा सा मतलब कि इशू हो जाएगा, इनके एम्प्लॉइज़ कम हो जाएंगे। एम्प्लॉइज़ ऑलरेडी यहाँ पे कम है ही, आपको मालूम है, 80 की जगह 16 काम करते हैं तो कहाँ से काम चलेगा, 20% काम करेंगे, 80% नहीं काम करेंगे, तो कोई भी काम सही से टाइम पे नहीं हो पाएगा, ठीक है। लेकिन आप लोग नोटिफिकेशन की उम्मीद कर सकते हैं lekhpal भर्ती की, हो सकता है कि इस महीने के लास्ट तक आ जाए, अदरवाइज़ मैक्सिमम मैं यही कहूँगा कि 5 जनवरी तक वेट करिए। अगर 5 जनवरी तक नहीं आता है तो फिर आप भूल जाइए, फिर जुलाई अगस्त का ही इंतजार करिए, उससे पहले कहीं भी कुछ होने वाला नहीं है। बाकी अगर न्यूज़पेपर्स की बात करें तो हमेशा आपको लॉलीपॉप देते ही रहते हैं, पिछले 5-6 साल लगातार लॉलीपॉप दे रहे हैं। पहला न्यूज़ 19 दिसंबर 2015 को ही आया था, जब पिछली वैकेंसी चल रही थी तभी बोला गया था कि 13 पदों पर फिर से भर्ती होने, नहीं उन्नीस हज़ार पदों पर भर्ती होने वाली, वहाँ पे कुछ ऐसा था, ठीक है, 13 तो पिछली भर्ती 13,566। तो यहाँ पे क्या है फ्रेंड्स, 560 था, सॉरी पाँच सौ छियासठ केवल गोरखपुर में था वैकेंसी। तो यहाँ पे क्या है, अगर न्यूज़पेपर पे आप विश्वास करेंगे तो फिर यहाँ पे क्या होगा, ऐसे आप रोज़ उम्मीद बनाए रहेंगे, लेकिन रियलिटी में कुछ होने वाला नहीं। मैं बस आपसे यही कहूँगा, अगर आप इसको टारगेट कर ही लिए, प्रिपरेशन कर ही लिए, तो आज नहीं कल तो होना ही होना एग्जाम, आज नहीं कल नोटिफिकेशन आना ही आना है। तो बस अपने प्रिपरेशन पे फोकस करिए, बाकी किसी चीज़ पे ध्यान मत दीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो उम्मीद करता हूँ आप मेरी बातों को समझ गए होंगे। तो अभी के लिए बस इतना ही। Thank you. जय हिंद, जय भारत।